नमस्कार बच्चों, आज हम पढ़ने और समझने वाले हैं क्लास सेवन्थ और एट्थ की Generic Worksheet नंबर 18 को, जो कि आपकी 27 जुलाई 2021 की वर्कशीट रहेगी। Generic Worksheet एक Common Worksheet होती है जो क्लास सेवन्थ और एट्थ की एक जैसी रहती है और इसमें एक कॉमन बेसिक टॉपिक दिया जाता है जो क्लास सेवन्थ और क्लास एट्थ दोनों के लिए इंपॉर्टेंट होता है। आज की इस वर्कशीट में हमें एक गद्यांश दिया गया है। इस गद्यांश को हमें पढ़ना है और इस पर आधारित कुछ आसान से प्रश्नों को हल करना है। आज का हमारा गद्यांश है वृक्षों से संबंधित, यानी कि हमें अधिक से अधिक पेड़ लगाने चाहिए, अधिक से अधिक वृक्ष लगाने चाहिए, कहाँ लगाने चाहिए, कैसे लगाने चाहिए, इस सब की बात इस गद्यांश में की गई है। आओ हम सब मिलकर वृक्ष लगाएं। वृक्ष हमारी सबसे बड़ी जरूरत है। इससे हमें प्राण वायु, जीवनदायिनी वायु, ऑक्सीजन मिलती है। साथ ही साथ हमें भोजन, वस्त्र, इमारती लकड़ियाँ, औषधियाँ ये भी मिलती है। पेड़ वर्षा लाने में सहायक है, पेड़ प्रदूषण को कम करते हैं, ओके, पेड़ बाढ़ को नियंत्रित करते हैं। इसलिए वृक्ष हमारे सबसे अच्छे मित्र होते हैं। पृथ्वी को बढ़ते तापमान से बचाने के लिए हमें जीवन में प्रतिवर्ष कम से कम एक वृक्ष जरूर लगाना चाहिए, यानी कि हर वर्ष हमें एक वृक्ष जरूर लगाना चाहिए, एक पेड़, एक पौधा जरूर लगाना चाहिए। आप इसके लिए प्रण ले सकते हो, जैसे आपका बर्थडे आता है या घर में कोई भी उत्सव होता है, तब आप आसपास की जगह पर कहीं पर भी जाकर के एक पेड़ लगा सकते हो। अब बरसात का मौसम आया, इस समय जो भी पौधा लगाया जाएगा वह आसानी से विकसित हो पाएगा। ये सबसे अच्छा उपयुक्त समय होता है किसी भी पौधे को लगाने के लिए। इसके लिए सड़क के किनारे आप लगा सकते हो, किसी भी खाली जगह पर आप लगा सकते हो, पार्क इत्यादि में आप लगा सकते हो, यानी कहीं पर भी लगाया जा सकता है। इसके लिए आपको कोई मना नहीं करेगा। इस प्रकार आप इस पृथ्वी के संरक्षण में अपना एक योगदान दे सकते हो, एक महत्वपूर्ण भूमिका आप निभा सकते हो। यानी कि पृथ्वी का संरक्षण कैसे कर सकते हैं, प्रदूषण को कम करके, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगा करके, तो उसमें एक छोटा सी योगदान आप भी दे सकते हो अगर आप कहीं पर भी एक पेड़ लगाते हो, और उसके लिए सबसे सही जो उपयुक्त समय वो अब है। आइए हम सब मिलकर के पेड़ लगाएं, वृक्ष लगाएं, हमारी पृथ्वी को, हमारी धरती को और ज़्यादा सुंदर बनाएं। तो ये था गद्यांश। अब इस पर आधारित कुछ प्रश्न दिए गए हैं जो काफ़ी आसान प्रश्न है। चलिए देखते हैं। सबसे पहले जो हमारा प्रश्न दिया गया, वृक्ष हमारे लिए क्यों जरूरी है? तो पहली चीज़, वृक्षों से हमें जीवनदायिनी ऑक्सीजन मिलती है। दूसरा, वृक्षों से हमें भोजन, वस्त्र, इमारती लकड़ियाँ, औषधियाँ इत्यादि भी मिलती है, इसलिए वृक्ष हमारे लिए बेहद आवश्यक है। उसके बाद दूसरा प्रश्न दिया गया। दूसरा प्रश्न है, हम वृक्ष कहाँ कहाँ लगा सकते हैं? हम वृक्ष सड़क के किनारे या किसी भी खाली जगह अथवा पार्क आदि में लगा सकते हैं। उसके बाद तीसरा प्रश्न दिया गया, वृक्ष लगाना किस मौसम में सही रहता है? तो बारिश के मौसम में वृक्ष लगाना सबसे सही रहता है। उसके बाद चौथा जो प्रश्न दिया गया, चौथा प्रश्न है, वृक्ष लगाने से पृथ्वी के तापमान में कैसे कमी आ सकती है? तो वृक्ष है वो कार्बन डाइऑक्साइड को नियंत्रित करते हैं, उसी से तापमान बढ़ता है। तो वृक्ष कार्बन डाइऑक्साइड को नियंत्रित करते हैं और वर्षा लाने में सहायक है, जिससे पृथ्वी के तापमान में कमी आ सकती है।
उसके बाद पांचवा प्रश्न दिया गया है। पांचवा प्रश्न है, वृक्ष हमारे सबसे अच्छे मित्र हैं, कैसे, हमें ये बताना है। तो वृक्ष हम, वृक्षों से हमें जीवनदायिनी ऑक्सीजन मिलती है, वृक्षों से हमें भोजन, वस्त्र, इमारती लकड़ियाँ, औषधियाँ मिलती है, इसलिए वृक्ष हमारे सबसे अच्छे मित्र हैं। तो ये थे हमारे इस वर्कशीट पर आधारित कुछ आसान से प्रश्न। उम्मीद करता हूँ ये वर्कशीट आपको अच्छी लगी होगी, अच्छे समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा और हाँ, लाइक का बटन भी दबाना है। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।